दिखने में क्यूट है और खाने में सुपर क्रिस्पी है। तो आज मैं आपको potato nuggets बताने वाली हूँ। यहाँ पे मैंने उबले हुए aloo लिए हैं। फ्लेवर के लिए हम इसमें मक्खन डालेंगे और साथ ही में कुटी हुई काली मिर्च, सूखी हुई रेड चिली फ्लेक्स और स्वादानुसार नमक डालकर इसे मिला देंगे। बाइंडिंग के लिए हम इसमें कॉर्नफ्लोर मिला देंगे। ये देखिए, हमें इस तरह का एकदम क्रीमी टेक्सचर चाहिए। ये जो सारा मिक्सचर है इसे हम जिपलॉक बैग में भरेंगे और इस तरह से इसके लंबे लंबे स्टिक्स निकालेंगे। इन स्टिक को 30 मिनट के लिए हम फ्रिज में रखेंगे। यहाँ पे मैंने ब्रेड के स्लाइस लिए और उसके बाद मिक्सी में इस तरह से चूरा बना के लिया है। दूसरे बाउल में हम मैदा और साथ ही में थोड़ा सा पानी डालेंगे और इसका एक घोल बना लेंगे। अभी अच्छे से सेट हो गए हैं तो इन्हें हम मीडियम शेप में कट कर लेंगे। इन्हें हम सबसे पहले मैदे के घोल में अच्छे से डिप करेंगे और उसके बाद हमने जो ब्रेड का चूरा बनाया है उसमें अच्छे से कोट कर लेंगे। अब इन सारे नगेट्स को हम 30 मिनट्स के लिए फिर से फ्रिज में रखेंगे। आप चाहो तो इसे हफ्ते भर के लिए स्टोर करके रख सकते हैं। और जब भी आपको खाने का मन करे मीडियम फ्लेम पे यानी कि मध्यम आंच पे इन्हें गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई करें।